गुड मॉर्निंग मेरे डियर वंस। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही interesting story that's belongs to Robinson Crusoe. और ये Robinson क्रूज कौन था मेरे प्यारे बच्चों? ये एक यात्री था। और एक बार क्या हुआ, इसका जहाज समुद्र में टूट गया तूफान में, और ये एक आइलैंड पर पहुंचा। आइलैंड you know well, जो समुद्र में समुद्र में होता है और चारों तरफ पानी से घिरा हुआ होता है, सी वाटर से। अब क्या हुआ, एक बहुत बड़े आइलैंड पर रहता था और इसे रहते रहते बहुत साल बीत चुके थे। ओके, और वो आइलैंड पर एक दिन ये कुछ पैरों के निशान देखता है और वो पैरों के निशान ये फील करता है कि वो जंगली लोगों के थे। जंगली लोगों के, you know well, जो इंसानों को पकड़ लेते हैं, उन्हें भून कर खा जाते हैं। तो ये Robinson क्रूज जो हैं वो बहुत डर जाते हैं। ये Robinson क्रूज बहुत डर जाते हैं कि ये लोग मुझे पकड़ लेंगे और पका के खा जाएंगे। ओके बच्चों, और इस तरह से क्या होता है, ये भाग कर अपनी cave में छिप जाते हैं और कई दिन तक अपनी cave से निकलते नहीं है। cave का मतलब होता है गुफा से। और मेरे प्यारे बच्चों, चलिए इस प्यारी सी स्टोरी को पढ़ते हैं और पाते हैं कि फिर इनकी ज़िंदगी में क्या होता है। देखिए एक छोटी सी नाव है इसमें और ये Robinson क्रूज हैं जो भाग रहे हैं अपनी गुफा में। ये पत्थर की गुफा है और वो एक सीढ़ी से इसके दरवाजे पर चढ़ते थे और गुफा में उतर जाते थे। ओके, फिर से हम बताते हैं, ये एक यात्री थे जिनका जहाज़ टूट गया था और ये एक आइलैंड पर पहुंच जाते हैं। और ये ये मानते थे कि जिस आइलैंड पर ये रहते हैं उस आइलैंड पर सिर्फ ये अकेले ही रहने वाले इनहेबिटेंट हैं और कोई भी दूसरा यहाँ पर नहीं रहता है। लेकिन जब एक दिन ये पैरों के निशानों को देखते हैं, देखिए ये देखो ये पैरों के निशान, और जो पैरों के निशान इनके पैर से बहुत बड़े-बड़े थे, तो ये डर जाते हैं, ये समझ जाते हैं कि ये पैरों के जो निशान हैं वो यहाँ रहने वाले जंगली लोगों के हैं। वो जंगली लोग जो इंसानों को पकड़कर आग में जलाकर खा जाते हैं। ओके बच्चों, तो हमारा ये चैप्टर जो है इसका टाइटल है Robinson Crusoe. और ये क्या खोजते हैं, देखिए हमारा टाइटल है Robinson क्रूज। और Robinson क्रूज कौन है? ये ये जो देखो पत्तियां वत्तियां पहने हुए हैं, हाथ में एक ये वांड है और नीचे है डिस्कवर्स अ फुटप्रिंट। और ये क्या खोजते हैं, पैरों के निशान खोजते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों शुरुआत करते हैं।
आपके चैप्टर को ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और नेचुरल ब्यूटी तो आप देख ही रहे हैं इस चैप्टर में कितनी अच्छी है, क्योंकि ये आइलैंड पर रहते थे। <clears throat> देखें क्या होता है बच्चों, देखिए थोड़ा जूम कर लेते हैं जिससे आपको और अच्छे से दिखेगा। अब ये Robinson Crusoe कह रहे हैं जो यहाँ पर रहते थे। वन डे, एक दिन की बात है, व्हेन I was going, जब मैं जा रहा था, टुवार्ड्स my boat, इन्होंने क्या करी थी, एक नाव बनाई थी Robinson क्रूज ने। वो नाव इसलिए बनाई थी कि बहुत साल हो चुके थे उस आइलैंड पर रहते रहते, तो वो नाव के ज़रिए से उस आइलैंड से जाना चाहते थे। तो ये, और उसको छिपा कर रखते थे, इसको पत्तियों वत्तियों से छिपा के रखते थे, धीरे धीरे बनाते रहते थे इस बोट को। तो ये एक दिन अपनी बोट की तरफ जा रहे थे। I was surprise, मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, टू सी, देखकर, footprint of a man on the sand, मैंने देखा कि रेत में एक पैरों के निशान थे। और जबकि मैं तो ये समझता था कि इस आइलैंड पर मैं ही रहता हूँ। I stood amazed, मुझे तो बहुत ताज्जुब हुआ। आई लिसेंड, मैंने सुना। I looked around me, मैंने अपने चारों तरफ देखा। I could neither hear nor see anything, ना तो मुझे कोई वहाँ दिख रहा था और ना ही मैं किसी को सुन पा रहा था। फिर मैंने क्या काम करा, I went up higher to look down, तो मैं कभी ऊंचाई पर गया, कभी नीचे आया कि देखूं तो है कौन। I went up the shore, मैं समुद्र के किनारे गया, ये, ये जो शोर समुद्र का तट होता है वहाँ पर। एंड डाउन the shore, तो वो नीचे ऊपर गया। But it was no good, लेकिन कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पर मुझे दिखाई नहीं कोई भी। I could find no other footprints but that one, और मुझे कोई दूसरा फुटप्रिंट दिखाई नहीं दिया उसी फुटप्रिंट के अलावा। I went to it again to see, और मैं फिर से उस फुटप्रिंट को देखने के लिए गया। It there were any more footprints, if there were any more footprints, कि काश ऐसा हो जाए कुछ दूसरे फुटप्रिंट्स हों, दूसरे पैरों के निशान हों। एंड टू टेल, और जो बताएं, if it had been my imagination, कि क्या ये मेरी कल्पना थी या वास्तव में यहाँ पर किसी इंसान के पैरों के निशान थे। But I was not mistaken, लेकिन मैं गलत नहीं था। For there was exactly the print of foot, हाँ वास्तव में वहाँ पर पैरों के निशान थे। टोज, हील, पंजे थे, एड़ी थी, every part of a foot.
और जैसे अंगूठे, ये ये और पैर का पूरा हिस्सा था वहाँ पर। I could not imagine, मैं कल्पना नहीं कर पाया, how it came there, मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये पैरों के निशान आए कहाँ से। I stayed a long time thinking, मैं बहुत देर तक सोचता रहा, सोचता रहा, बट लेकिन became more and more confuse, मैं जितना सोचता था उतना ही परेशान हो रहा था, उतना ही कंफ्यूज हो रहा था। अब देखो ये आगे कहते हैं, एट लास्ट आखिर में I returned home very frightened. Frightened का मतलब होता है बहुत डरा हुआ था। एट the last मैं अपने घर लौटा और मैं बहुत डरा हुआ था। और मैंने आपको बच्चों ये बताया था कि घर किस में था, वो एक cave में रहता था, गुफा में रहता था। Looking behind me after every two और थ्री स्टेप्स, मैं एक दो कदम चलता था, उसके बाद पीछे मुड़ मुड़ के देखता था। मिस्टेकिंग एवरी बुश, और मैं हर बार गलती से किसी हर झाड़ी को मतलब मिस्टेकिंग कर रहा था। And tree to be a man, मुझे इतना डर गया था, मैं इतना डर गया था कि मुझे हर झाड़ी और पेड़ एक इंसान जैसा लग रहा था कि मुझे पकड़ लेगा ये और मुझे भून के खा जाएगा। बहुत डर बैठ गया था इसके अंदर। अब आगे क्या होता है देखें। When I came up to my cave, और जब मैं अपने cave में आया, अपनी गुफा में आया, which I called my castle, castle मानी होता है महल, ये देखो कैसल लिखा है, और जिसको मैं महल बोलता था, अपनी इस गुफा को महल बोलता था। आई रैन इनसाइड it, और मैं इसके अंदर घुस गया। एज if मानो I was being chased, और मुझे ऐसा लग रहा था कि किसी ने मेरा पीछा किया है। I do not remember, मुझे बिल्कुल भी याद नहीं है। Whether I use the ladder, कि मैंने सीढ़ी यूज की, और went in via hole in the rock, कि उस गुफा में मैं सीढ़ी से चढ़ के गया था या फिर मैं होल से गया था, छेद से गया था, क्योंकि इतना डर गया तो उसे याद ही नहीं रहा बिल्कुल भी। अब क्या हुआ बेटा, Which I called the door, जिसको मैं उस दरवाज़ा कहता था, उस छेद को, उस गुफा के छेद को दरवाज़ा कहता था। अब फिर क्या हुआ, I ran for cover faster than any animal could run, और मैं दौड़ा बचने के लिए, इतनी तेज दौड़ा, देखो ये लिखा है faster than any animal could run, इतनी तेज दौड़ा कि कोई भी जानवर इतनी तेज नहीं दौड़ सकता था। अब क्या कहता है, I did not sleep that night, उस रात मैं सो नहीं पाया। The more I thought, जितना मैं सोचता था, about what I had seen, कि जितना मैं सोचता था कि जो कुछ मैंने देखा था, the more afraid I became, जितना मैं उस पैरों के निशान के बारे में सोचता था उतना ही मैं और ज़्यादा डर जाता था। I thought, मैंने सोचा, it could be one of the savages of the mainland, और जो मेनलैंड है वहाँ से कोई जंगली आया होगा, who had wandered, जो घूमता हुआ यहाँ चला आया, आउट टू the सी, समुद्र के रास्ते, इन अ स्मॉल बोट, एक छोटी सी नाव में। अब क्या हुआ बेटा देखो, लकीली भाग्य वाली बात ये हुई, I was not on the shore at the time, उस वक्त मैं समुद्र के किनारे नहीं था, अगर वो, वरना वो मुझे पकड़ ले जाता। But what if he had seen me my boat, लेकिन क्या होगा अगर उसने मेरी बोट देख ली होगी। If he had seen the boat, अगर उसने मेरी नाव देख ली होगी, he would have realise, उसे पता लग गया होगा, that someone lived on the island, कि इस टापू पर कोई ना कोई इंसान रहता है। एंड वुड सून रिटर्न, और वो बहुत जल्दी लौट के आएगा, विद अदर्स, दूसरे लोगों के साथ, टू किल, मुझे मार डालेगा, एंड ईट मी, और मुझे मार कर क्या कर जाएगा, ये लोग खा जाएंगे। And so I lay fearful for many days, इसीलिए मैं कई दिनों तक उसी गुफा में लेटा रहा और निकला ही नहीं। एंड प्रेड, और मैंने प्रार्थना की, फॉर प्रोटेक्शन, गॉड से कहा ओ गॉड मुझे बचा लो, वरना ये लोग मुझे पकड़ के ले जाएंगे और भून के खा जाएंगे। इन डूइंग सो, अगर ऐसा होता है, I was much comforted, और जब मैं थोड़ा सा रिलैक्स हुआ, and began going out to investigate, जब मेरे अंदर से थोड़ा डर निकल गया तो मैं गुफा से निकल के आया और देखने के लिए गया कि माजरा क्या है, मामला क्या है, देखूं तो। बट इवन now, लेकिन अभी भी, एज I went forward, जैसे ही मैं आगे बढ़ा, I looked behind me frequently, frequently मानी होता तुरंत, मैं इतना डर गया था, इतना डर गया था कि बार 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 पलट पलट के देखता था। Because I was still very frightened, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था।
अब क्या हुआ? हाउएवर, चूँकि एज I went about, जब मैं गया, फॉर टू और थ्री डेज, दो या तीन दिनों बाद, एंड सा नथिंग, और मैंने देखा कुछ नहीं था, I became a little bolder, मेरे अंदर थोड़ी सी हिम्मत आई। अब क्या हुआ? I decided to go down, मैंने डिसाइड किया जाने का, टू the shore again, कि मैं समुद्र तट पर दोबारा से जाऊँ, देखूँ तो कि कौन था कौन नहीं। And examine the footprint once more, और मेरे दिमाग में आया चलो एक बार फिर से देखूँ कि वो फुटप्रिंट किसका था। I decided to measure it with my own footmark, मैंने उस फुटप्रिंट के ऊपर अपना पैर रखा ये देखने के लिए कि ये मेरे फुटप्रिंट से कितना बड़ा था। और अचंभे वाली बात थी कि ये फुटप्रिंट मेरे फुटप्रिंट से काफ़ी बड़ा था। As I came closer to the footprint, और जैसे ही मैं उस फुटप्रिंट के पास आया, आई रियलाइज, मुझे पता लगा, that it could not be my footprint, ये मेरा फुटप्रिंट हो ही नहीं सकता था, because I had not come, क्योंकि मैं नहीं आया था, टू this part, इस एरिया में, ऑफ the beach, समुद्र तट के, सिंस अ लॉन्ग अगो। अरे भैया मैं तो बहुत समय से इस एरिया में आया ही नहीं था, तो मेरा फुटप्रिंट ये कैसा हो सकता है। सेकेंडली, और दूसरी बात ये थी, as I place my foot, और जैसे ही मैंने उस फुटप्रिंट के ऊपर अपना पैर रखा, अलॉन्ग साइड that footprint, उस फुटप्रिंट के बराबर में, it seemed larger than my own, मुझे लगा ये तो मेरे फुटप्रिंट से भी बहुत बड़ा था, मेरे पैर के निशान से भी बहुत बड़ा था। माई फियर रिटर्न, और इस तरह से एक बार फिर से मेरा डर मुझ पर हावी हो गया। I went home again, और एक बार फिर से मैं अपने घर चला गया। घर मतलब बच्चा समझ रहे हो ना बेटा, वही गुफा में जिसमें रहता था, पत्थर की गुफा में जिसमें एक छोटा सा छेद था, सीढ़ी के सहारे से चढ़ता था उसमें। बिलीविंग, मैं विश्वास करने लगा, दैट की देयर वाज समवन there, और मैं अच्छी तरीके से मानता था, अच्छी तरीके से भरोसा करने लगा कि इस टापू पर कोई ना कोई रहता है। The island was inhabited, कि इस आइलैंड पर मैं ही अकेला नहीं रहता हूँ, कोई दूसरा भी है जो इस आइलैंड पर क्या कर रहा है, घूम रहा है। तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे डियर वंस, देखिए आपकी इस तरह से ये जो Robinson Crusoe है वो क्या हो गया बेटा, कंप्लीट हो गया। इस प्यारी सी और एडवेंचरस स्टोरी को आप क्या करेंगे, ध्यान से पढ़िएगा और अच्छे से पढ़िएगा। ओके बच्चा, ओके, तो इस बार फिर से हम आपसे विदा लेते हैं और एक बार इस बात को कहते हुए कि अगर आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है तो मेरे इस पर्सनल सेल नंबर पर आप किसी भी वक्त कॉल कर सकते हैं। मैं आपको श्योरली उसका आंसर ज़रूर दूंगा। Thank you, thank you very much.